नमस्कार साथियों, TestWala Academy में आप सभी का स्वागत है। आज की क्लास में हम बायोटेक्नोलॉजी अर्थात जैव प्रौद्योगिकी के बारे में चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले देखते हैं इसका सर, इस शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? कार्ल इरेकी ने। ये आपसे थ्री मार्कर में पूछे जा सकते हैं। यह जीव विज्ञान व तकनीकी विज्ञान का सम्मिश्रण है, अर्थात जैव प्रौद्योगिकी जो विज्ञान की शाखा है वह जीव विज्ञान और तकनीकी विज्ञान की शाखा का सम्मिश्रण है। अब सबसे पहले परिभाषा देखते हैं जैव प्रौद्योगिकी की। जैव प्रौद्योगिकी पर यूएन अभिसमय के अनुसार इसको आप, अगर आपके पास स्पेस हो तो इसको आप ऐड कर सकते हैं, अर्थात आप सीधे स्पेस ना हो तो सीधी परिभाषा लिख सकते हैं कि तकनीकी अनुप्रयोग जिसमें जैविक प्रणालियों का प्रयोग मानवोपयोगी उत्पाद के निर्माण हेतु किया जाता है। अर्थात ऐसी तकनीक जिनका, जिसमें किसका प्रयोग कर रहे हैं अपन, जैविक प्रणालियों का, और बना क्या रहे हैं, मानवोपयोगी उत्पाद, उसको हम क्या कहते हैं, जैव प्रौद्योगिकी कहते हैं। चलिए इसके प्रकार के बारे में देखते हैं। तो जैव प्रौद्योगिकी के प्रकार में हम देखते हैं एक रेड बायोटेक्नोलॉजी, एक ग्रीन बायोटेक्नोलॉजी, ब्लू बायोटेक्नोलॉजी और वाइट बायोटेक्नोलॉजी। ठीक है, तो इसको समझते हैं। रेड बायोटेक्नोलॉजी का संबंध हमारे चिकित्सीय क्षेत्र से है, अर्थात जो भी एंटीबायोटिक्स का निर्माण किया जा रहा है वो रेड बायोटेक्नोलॉजी के अंतर्गत आता है। ग्रीन बायोटेक्नोलॉजी, जैसे ग्रीन से आप समझ रहे होंगे कृषि से संबंधित है, अर्थात किसी के क्षेत्र में जैव प्रौद्योगिकी का प्रयोग करके जो भी नई तकनीकें, जो भी नए उत्पाद बनाए जा रहे हैं वो ग्रीन बायोटेक्नोलॉजी के अंतर्गत आएंगे। ब्लू बायोटेक्नोलॉजी, तो ब्लू बायोटेक्नोलॉजी के अंतर्गत समुद्री उत्पाद आते हैं। और वाइट बायोटेक्नोलॉजी, वाइट बायोटेक्नोलॉजी के अंतर्गत औद्योगिक क्षेत्र में हम जैव प्रौद्योगिकी का प्रयोग कर रहे हैं उनको सम्मिलित किया जाता है। जैसे कि कोई उत्पाद बनाने के लिए हम किसी भी जैविक पदार्थ का उत्प्रेरक के रूप में जब प्रयोग करते हैं तो वो वाइट बायोटेक्नोलॉजी के अंतर्गत आता है। ठीक, इसके अन्य प्रकार भी हमें देखने को मिलते हैं, जैसे एक ब्लैक बायोटेक्नोलॉजी और दूसरा ये येलो बायोटेक्नोलॉजी। ब्लैक बायोटेक्नोलॉजी के अंतर्गत जो हमारा जैव आतंकवाद है, अर्थात जैव प्रौद्योगिकी के प्रयोग का का प्रयोग जब हम आतंकवाद में करते हैं, जैव आतंकवाद के रूप में देखने को मिलता है, तो वो ब्लैक बायोटेक्नोलॉजी के अंतर्गत उसको रखते हैं। और येलो बायोटेक्नोलॉजी में हम कीटों का प्रयोग देखते हैं। तो ये इसके प्रकार कंप्लीट होते हैं। अब इसमें तकनीकें देखते हैं। जैव बायोटेक्नोलॉजी के अंतर्गत कई सारी तकनीकें प्रयोग की जा रही हैं, जैसे कि जीन अभियांत्रिकी, डीएनए फिंगरप्रिंटिंग, जीएम फसलें, clone, stem cell, gene therapy, ऊतक संवर्धन और पराजीवी जंतु। तो यहाँ पर हम देखते हैं डीएनए फिंगरप्रिंटिंग, तो आप सभी जानते हैं डीएनए फिंगरप्रिंटिंग क्या होता है। डीएनए फिंगरप्रिंटिंग से आशय जो भी हमारे अनुवांशिक कोड होता है, तो अनुवांशिकी के बारे में जानकारी, अर्थात डीएनए क्या होता है, सभी मानव शरीर में सबका डीएनए अलग-अलग होता है, तो उसी के आधार पर पहचान की सुनिश्चितता होती है, मानव पहचान की सुनिश्चितता होती है, उसी को हम डीएनए फिंगरप्रिंटिंग कहते, कहते हैं। ठीक है, अर्थात डीएनए की संरचना के आधार पर मानव की पहचान। इसकी खोज किसने की थी? एलेक जेफरी ने की थी खोज इसकी उन्नीस सौ चौरासी में। खोज, इसका आधार क्या है डीएनए फिंगरप्रिंटिंग का, कि सभी का डीएनए पैटर्न अद्वितीय होता है। ठीक, अब डीएनए फिंगरप्रिंटिंग का उपयोग कहाँ किया जाता है? तो इसका उपयोग किया जाता है अपराध के क्षेत्र में, माता-पिता संबंधी क्षेत्र में, कोई पैतृक संपत्ति का विवाद हो जाता है तो ऐसी समस्या का हल डीएनए फिंगरप्रिंटिंग से हम प्राप्त करते हैं। जो युद्ध क्षेत्र में जब सैनिक के शव होते हैं तो उन सैनिकों के शव को, को ज्ञात करने के लिए डीएनए फिंगरप्रिंटिंग उपयोग में लाई जाती है। और कोई वंशानुगत बीमारी होती है उसकी जानकारी भी हमें डीएनए फिंगरप्रिंटिंग से प्राप्त होती है। अब एक विशेष पॉइंट और लिख दीजिएगा आप इसमें कि जो डॉक्टर लाल सिंह हैं उन्हें भारत में डीएनए फिंगरप्रिंटिंग का जनक माना जाता है। ठीक है, तो ये आपका जैव प्रौद्योगिकी अंतर्गत जो तकनीक है डीएनए फिंगरप्रिंटिंग वो कंप्लीट हो जाती है। फाइव मार्कर में ये पूछी जा सकती है और शायद पूछी भी जा चुकी है। बाकी तकनीकों को हम देखते हैं। जीन अभियांत्रिकी, जीन अभियांत्रिकी में शब्द है जीन और एक शब्द है अभियांत्रिकी। तो आप अगर क्वेश्चन को देखेंगे भी, अगर ये जीन अभियांत्रिकी आ जाता है तो आप उनको टुकड़ों में डिवाइड करके अलग-अलग भावार्थ निकाल के उनका उसकी परिभाषा बना सकते हैं। ठीक है, तो जीन अभियांत्रिकी की परिभाषा क्या होती है कि एक प्रजाति के अनुवांशिक गुणों वाले जीन को दूसरी प्रजाति के जीन से संश्लेषित करना, यानी कि जब जीनों पे काम हो रहा हो, जीनों पे इंजीनियरिंग उपयोग की जा रही हो, तो उसको हम क्या कहते हैं, जीन अभियांत्रिकी कहते हैं। इसका उदाहरण लिख देंगे, ई कोलाई का निर्माण किया गया है और कृत्रिम इंसुलिन बनाई गई है। जीन थेरेपी, जीन थेरेपी में हम क्या करते हैं, जो भी या तो कोई जीन अनुपस्थित होगा या वो विकृत हो चुका होगा तो उसको उसकी सबसे पहले पहचान करेंगे और पहचान करने के बाद जो दोष मुक्त जीन होगा उससे प्रतिस्थापित कर देंगे। इसे ही हम क्या कहते हैं, जीन थेरेपी कहते हैं। यानी कि अनुपस्थित या विकृत जीन की पहचान कर दोष मुक्त जीन से प्रतिस्थापित करना जीन थेरेपी कहलाता है। जीन थेरेपी जीन अभियांत्रिकी के अंतर्गत ही आता है।
ठीक, ऊतक संवर्धन। तो ऊतक संवर्धन आपने पढ़ा होगा कि ऊतकों का हम ऊतकों को संवर्धित करते हैं एक उन्हें विशिष्ट वातावरण देकर, उसे ही हम क्या कहते हैं, ऊतक संवर्धन। तो कोशिकाओं अथवा ऊतकों का प्रयोगशालाओं में नियंत्रित स्थिति में, वही विशेष वातावरण या नियंत्रित स्थिति में संवर्धन या विकास करना ऊतक संवर्धन कहलाता है। अगला देखते हैं क्लोन्स। तो क्लोन्स क्या है? क्लोन्स एक, इसकी परिभाषा लिखेंगे, क्लोन जो बनते हैं यानी कि एक आ, देखा जाए तो कॉपी हो, कॉपी हम क्लोन को जैविक प्रतिरूप यानी जैविक कॉपी कह सकते हैं। तो अलैंगिक विधि द्वारा एकल जनक से उत्पन्न या निर्मित जैविक प्रतिरूप यानी कि कॉपी, उसको हम क्या कहते हैं, क्लोन कहते हैं। उदाहरण के लिए डॉली भेड़। स्टेम सेल, तो स्टेम सेल वह सेल होता है जिससे कि हम किसी भी अन्य कोशिकाओं का निर्माण कर सकते हैं। तो परिभाषा देखते हैं, वह कोशिका जिसमें शरीर के किसी भी अंग की कोशिका के रूप में विकसित होने की क्षमता होती है, स्टेम सेल कहलाता है। अगला देखते हैं जीएम फसलें। तो अनुवांशिक रूप से संशोधित फसलें, ठीक है, वह फसलें जो कैसी होती हैं, अनुवांशिक रूप से संशोधित होती हैं, उनकी जिनके डीएनए में परिवर्तन किया जाता है। उदाहरण के लिए बीटी कॉटन और बीटी बैगन, ये जीएम फसलें हैं। अभी जीएम सरसों भी आपने न्यूज में सुना होगा कि भारत सरकार ने जीएम सरसों को मंजूरी प्रदान कर दी है। तो जेन जेनेटिकली मॉडिफाइड अनुवांशिक रूप से संशोधित फसलें ही क्या कहलाती हैं, जीएम फसलें कहलाती हैं। अब नेक्स्ट देखते हैं परजीवी जंतु, ये 2019 में क्वेश्चन पूछा गया था। तो ये भी क्या होता है, जब संशोधित जीनोम वाले जानवर जो होते हैं उनको हम क्या कहते हैं, परजीवी जंतु। अर्थात जैसे जीएम फसलें थी ऐसे ही परजीवी जंतु हैं, ट्रांसजेनिक एनिमल। इनमें भी क्या होता है, डीएनए बदलने हेतु जानवर के जीनोम में विदेशी जीन डाल दिया जाता है। अर्थात जीन पर ही परिवर्तन, जीन लेवल पर परिवर्तन जो हो रहा है, तो परिवर्तन होने के बाद कोई विदेशी जीन जब डाल दिया जाता है शरीर में तो कोई नया जीव बनता है, उसको हम क्या कहते हैं, परजीवी जंतु। अर्थात किसी नए विदेशी जीन को शरीर में प्रविष्ट कराने पर एक नए जीव की जीव देखने को मिलता है, उसको हम परजीवी जंतु कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन विधि विज्ञान से संबंधित अर्थात फॉरेंसिक साइंस से संबंधित पूछा जा चुका है आयोग द्वारा। तो सबसे पहले हम विधि विज्ञान अर्थात फॉरेंसिक साइंस को समझते हैं कि विज्ञान की वह शाखा जिसमें आपराधिक मामलों की जांच हेतु कीटो कीटों तथा अन्य ऑर्थोपॉड्स के जीवन का अध्ययन किया जाता है। अर्थात कहीं पर कोई भी घटना होती है तो उस घटना पे जो कीट होते हैं उन, उस घटना से सैंपल लेकर उस सैंपल में जो कीट होते हैं उनका अध्ययन किया जाता है, उसको ही हम क्या कहते हैं, विधि विज्ञान अर्थात फॉरेंसिक साइंस। अब कीटों की भूमिका क्या होती है इस विधि विज्ञान में, तो हम ऐसे समझते हैं कि कीट जो होते हैं उनका एक निश्चित जीवन काल होता है, निश्चित जगह पर निश्चित कीट पाए जाते हैं, वह अंडे देने से लेकर उनकी मृत्यु तक एक निश्चित जीवन काल होता है। तो इन सभी के आधार पर जो घटना जिस जगह पर हुई है उसका समय निर्धारण किया जाता है। तो सबसे पहले तो हम क्या देखते हैं, भूमिका में सबूत एकत्रीकरण में मदद, यानी फॉरेंसिक साइंस में जो कीट होते हैं कीटों के आधार पर ही सबूत एकत्रित होते हैं। अर्थात जो भी सैंपल हम लेते हैं उनमें अगर कीट होंगे तो वो हम उनका यूटिलाइज कर पाएंगे फॉरेंसिक साइंस में, ठीक है। दूसरा, कीटों के अंडों से हत्या का समय तय करने में मदद मिलती है, ठीक। तो वही जो मैंने अभी बताया था आपको कि उनके जो अंडे देंगे निर्धारित जीवन काल होगा, तो उससे हत्या का समय यानी कि इतने कीट कीटों ने इतने अंडे दिए हैं, इतने कीट इतने बड़े हो चुके हैं, तो उससे एक समय कैलकुलेशन हो जाता है। दूसरा, हत्या की जगह पहचानने में मदद, यानी एक निश्चित जगह पर निश्चित प्रकार के कीट पाए जाएंगे तो उससे हत्या की जगह पहचानने में भी मदद मिलती है, ठीक। ये एक एक्स्ट्रा पॉइंट है। जैव प्रौद्योगिकी में सुनहरा रंग, ये थ्री मार्कर में पूछा गया था। तो जैव प्रौद्योगिकी में सुनहरा रंग क्या होता है, तो जैव सूचना विज्ञान और नैनो बायोटेक्नोलॉजी को जैव प्रौद्योगिकी में सुनहरा रंग कहते हैं। चलिए नेक्स्ट अपना टॉपिक पे आते हैं कि जैव प्रौद्योगिकी का अनुप्रयोग, अर्थात जैव प्रौद्योगिकी कहाँ कहाँ प्रयोग में लाई जा रही है। तो सिलेबस में दिया हुआ है हमारे, कृषि क्षेत्र में अनुप्रयोग को देखना है हमें, चिकित्सा एवं स्वास्थ्य को देखना है, पशुपालन को देखना है, उद्योग और पर्यावरण। तो इसमें जो सबसे महत्वपूर्ण आपका होगा वो सबसे महत्वपूर्ण होगा चिकित्सा एवं स्वास्थ्य का क्षेत्र। तो शुरुआत करते हैं कृषि से। तो कृषि में जैव प्रौद्योगिकी प्रयोग की जा रही है, हम देखते होंगे एक तो बीजों में, जैव उर्वरक में और जैव कीटनाशक में। बीजों में हम कहाँ देखते हैं कि जो जीएम फसलें बन रही हैं वो जैव प्रौद्योगिकी के आधार पर ही उत्पादित हो रही हैं। जो बीज डेवलप हो रहे हैं उनमें बायोटेक्नोलॉजी का प्रयोग किया जा रहा है, तभी जेनेटिकली मॉडिफाइड फसलें पैदा हो रही हैं, बीटी फसलें भी पैदा हो रही हैं, अर्थात जिन पर किसी भी कीटों का प्रभाव नहीं पड़ता है। बीटी का फुल फॉर्म बैसिलस थुरिंजिएंसिस है। ठीक, अगला देखते हैं जैव उर्वरक में। तो जैव उर्वरक में हम कहाँ देख रहे हैं, राइजोबियम, माइकोराइजा, एजोला और नील हरित शैवाल, ये सभी जैव प्रौद्योगिकी अनुप्रयोग द्वारा ही उत्पादित हुए हैं यानी निर्मित हुए हैं। ठीक, जैव कीटनाशक में देखते हैं तो बैसिलस थुरिंजिएंसिस टॉक्सिन और बैकुलोवायरस और नीम लेपित यूरिया, ये जो कीटनाशक प्रयोग किए जा रहे हैं वो जैव प्रौद्योगिकी के, के द्वारा ही निर्मित हुए हैं। तो ये कृषि के क्षेत्र में आप इन तीन हेडिंग को लिख देंगे और इसके बाद इन पॉइंट को पुट कर देंगे उसमें, तो ये आपका क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद पशुपालन में देखते हैं तो पशुपालन में भ्रूण का हस्तांतरण, पशुधन जीनोमिक्स, भ्रूण परिवर्तन, जैसे नई अब इसमें पॉइंट क्या लिखेंगे आप, उत्पादकता में वृद्धि हुई है, उत्पादकता में वृद्धि किससे हुई है, भ्रूण हस्तांतरण हुआ है, उत्पादकता में वृद्धि हुई है, पशुधन जीनोमिक्स से अनुवांशिक सुधार हुए हैं और भ्रूण परिवर्तन से क्या हुआ है, नई नस्ल पैदा हुई है और नस्लों में सुधार हुआ है। ठीक है, हम देखते हैं कि पशु, जैसे पशुपालन के क्षेत्र में बायोटेक्नोलॉजी के प्रयोग से जो उनके कई गायों तथा भैंसों की दूध देने की क्षमता में वृद्धि हुई है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं चिकित्सा एवं स्वास्थ्य के क्षेत्र में। तो सबसे पहले क्या करेंगे चिकित्सा एवं स्वास्थ्य के क्षेत्र में कि रोग का प्रतिरक्षण हो रहा है, यानी कई सारे टीके बनाए जा रहे हैं जो कि हमें रोग होने से ही बचाते हैं। ठीक है, मानव इंसुलिन बनाया गया है, टिश्यू प्लाज्मिनोजेन एक्टिवेटर बनाया गया है, टिश्यू प्लाज्मिनोजेन एक्टिवेटर, फिर से सुन लीजिए इसको, टिश्यू प्लाज्मिनोजेन एक्टिवेटर अर्थात ऊतक के आधार, ऊतक स्तर पर यह कार्य करता है और इंटरफेरोन नाम का एक प्रोटीन निर्मित किया है किसके अंतर्गत, रोग प्रतिरक्षण के अंतर्गत, जिससे कि हमारे शरीर को प्रतिरक्षा प्राप्त हो रही है, होती है और कई सारे टीकों का विकास भी, एंटीबायोटिक्स का विकास भी किया जा रहा है। ठीक, उसके बाद हम क्या देखते हैं, रोग की पहचान। अब रोग होने से बचा लिया, अब रोग हो गया तो रोग की पहचान किससे हो रही है, बायोडायग्नोस्टिक किट से हम रोग की पहचान कर सकते हैं। एक पीसीआर आधारित डायग्नोस्टिक किट आती है, उससे रोगों की पहचान की जा रही है। इलाज को देखते हैं, इलाज में हम अब रोग की पहचान हो गई तो इलाज, इलाज भी हमारी बायोटेक्नोलॉजी पर आधारित है, जैसे कि स्टेम सेल तकनीक का प्रयोग कर रहे हैं, ठीक है, ऊतक संवर्धन तकनीक का प्रयोग कर रहे हैं, चिकित्सीय क्लोन बना रहे हैं और कृत्रिम रक्त कोशिकाओं का निर्माण भी किया जा रहा है। ठीक है, इसके साथ ही कृत्रिम रक्त कोशिकाओं के निर्माण की कोशिश भी की जा रही है। तो ये हमारा चिकित्सा एवं स्वास्थ्य के क्षेत्र में अनुप्रयोग होता है। उसके बाद उद्योग के क्षेत्र में आजकल हम देखते हैं जो भी उत्पाद कहाँ से प्राप्त कर रहे हैं, मार्केट से खरीद के ला रहे हैं, वह निर्मित कहाँ हो रहे हैं, उद्योगों में। तो उद्योगों में बायोटेक्नोलॉजी का प्रयोग किया जा रहा है, तभी हम जो है और फूड प्रोसेसिंग के अंतर्गत, ठीक, तभी हम जो उत्पाद यूज कर रहे हैं वो संरक्षित रहते हैं काफ़ी लंबे समय तक, उनकी अवधि जीवन काल बढ़ जाता है। तो कोला ट्री से हम क्या प्राप्त कर रहे हैं, कोल्ड ड्रिंक्स। मोलेरम बैक्टीरिया से हम क्या प्राप्त कर रहे हैं, सिरका। सेरेविसा यीस्ट से हम क्या प्राप्त कर रहे हैं, ब्रेड।
स्टीविया से हम क्या प्राप्त कर रहे हैं? स्टीवियोल ग्लाइकोसाइड। एस्पार्टोम, एस्पार्टेम से हम क्या प्राप्त कर रहे हैं? एस्पार्टेम एक सबसे कम कैलोरी का मीठा पदार्थ है एस्पार्टेम, ठीक है, ये बायोटेक्नोलॉजी से ही निर्मित हुआ है। और एक है थोमेटोकोकस डेनियली, इससे हम थोमेटिन प्राप्त कर रहे हैं, जो कि अब तक का ज्ञात थोमेटिन अब तक का ज्ञात सर्वाधिक मीठा पदार्थ है, ठीक है। और इसके बाद हम पर्यावरण में देखते हैं तो पर्यावरण में बायोटेक्नोलॉजी के प्रयोग द्वारा जैव संवेदक बनाए गए हैं जो कि प्रदूषण के बारे में हमें सूचना देते हैं। पर्यावरण प्रदूषण के जो नियंत्रण करने के लिए कुछ आ, हमने पदार्थों का निर्माण किया, जैसे स्यूडोमोनास हो गया, ऑयल जैपर हो गया, जो कि ऑयल को समुद्री सतह पर ऑयल होता है उसको समाप्त कर देता है। और बायो रिमेडिएशन तकनीक हो गई है, यह भी प्रदूषण को नियंत्रण करने के लिए तथा वातावरण को स्वच्छ और सुधार करने के लिए बायो रिमेडिएशन तकनीक ईजाद हुई है। इसके बाद कीटनाशक का निम्नीकरण, कीटनाशकों का निम्नीकरण किसके द्वारा हुआ है? एजेटोबैक्टर और फ्लेवोबैक्टीरियम, एजेटोबैक्टर और फ्लेवोबैक्टीरियम, इनसे कीटनाशकों का निम्नीकरण हुआ है। ठीक, अपशिष्ट जल उपचार, अपशिष्ट जल का अपशिष्ट जल जो होता है उसका उपचार संभव हो पाया है किससे? जीवाणु के माध्यम से, कवक तथा शैवाल, इनका प्रयोग करने से हम किसका अपशिष्ट जल का उपचार कर पा रहे हैं। जैव अपघटनीकारक प्लास्टिक, एक जैव अपघटनीकारक प्लास्टिक भी बायोटेक्नोलॉजी के जरिए निर्मित हुई है, जो कि क्या हो जाता है, अपघटन हो जाता है। यह कि इसमें किसका प्रयोग किया गया है? इसमें लैक्टिक अम्ल का प्रयोग किया गया है। तो ये जैव प्रौद्योगिकी के अनुप्रयोग इसमें हम देखते हैं। कृषि के क्षेत्र में हो गया, पशुपालन, चिकित्सा एवं स्वास्थ्य, उद्योग तथा पर्यावरण। ठीक, इनमें से या तो क्वेश्चन सीधा अनुप्रयोग पूछा जाएगा तो वो 11 मार्कर का पूछा जाएगा, और यदि 5 मार्कर का तो इनमें से किसी एक में से आपका 5 मार्कर का आ जाएगा। अगर आपको हमारे वीडियो अच्छे लग रहे हो तो कृपया इसको शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और Subscribe जरूर कीजिए। तथा आपके ऐसे साथी जो बाहर किसी कोचिंग संस्था में नहीं जा पा रहे हों और मेंस की तैयारी करना चाहते हो तो यह हमारी निःशुल्क क्लास चल रही है। इसमें आप, इसमें हम धीरे-धीरे आपको 30 से 40 दिन में कोशिश करेंगे कि पहले 3 पेपर कंप्लीट करा दें Short Notes के माध्यम से। नेक्स्ट हम देखते हैं भारत की उपलब्धियां, कि जैव प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में भारत की क्या उपलब्धियां रही हैं। ठीक, तो इसकी संभावना कम है, फिर भी पूछा जाए तो आप एक बार गो थ्रू कर लीजिएगा इसको और लिख के आ सकते हैं। जैसे कि हेपेटाइटिस सी का सफलतापूर्वक जीनोम सीक्वेंस प्राप्त किया है। एच आई वी वन की उप प्रकार है, एक सब टाइप है सी, उसके टीके का विकास में प्रगति हुई है।
जैव प्रौद्योगिकी का जो हमारी वैश्विक उद्योग चल रहे हैं विश्व में, वैश्विक बाजार में, उसमें दो प्रतिशत हिस्सेदारी है जैव प्रौद्योगिकी उद्योग की, भारत की, ठीक है। रोग प्रतिरोधी गेहूं की किस्में बनाने में सफलता प्राप्त की है। गोल्डन राइस बनाया है हमने। गोल्डन राइस किसका स्रोत होता है? तो गोल्डन राइस विटामिन ए का स्रोत है, ठीक। और सुपर कंप्यूटिंग सुविधा केंद्र स्थापित किए हैं, रोटोवैक का विकास हुआ है, ठीक है। एक क्वेश्चन और यहाँ पे देख लेते हैं कि जैव प्रौद्योगिकी का सामाजिक विकास में क्या योगदान है। तो वही सामाजिक विकास में से क्या आशा है, मैंने पहले भी आपको बताया, सामाजिक विकास जहाँ आ जाता है वहाँ सीधा आपको याद आना चाहिए गरीबी, भुखमरी, शिक्षा, रोजगार, ये पॉइंट तो, और जीवन काल, तो वो जो सारी सारी चीज़ें जो समाज से जुड़ी हुई हैं सामाजिक विकास के अंतर्गत आती हैं। अब जैव प्रौद्योगिकी का क्या योगदान रहा इसमें, तो सबसे पहले तो फसलों के उत्पादन में वृद्धि हुई। फसलों के उत्पादन में वृद्धि होने से जो ग्रामीणों का जीवन स्तर था उसमें वृद्धि हुई, उसमें सुधार हुआ। दूसरा, चिकित्सीय सुधार हुए बायोटेक्नोलॉजी से। चिकित्सीय सुधार होने से क्या हुआ कि हमारे जीवन में वृद्धि हुई, हम जो है निरोगी काया प्राप्त हुई हमें, ठीक है। रोग हो भी जा रहे हैं तो हम दवाइयों के माध्यम से उसमें सुधार कर ले रहे हैं। अगला क्या देखते हैं, अपराधी पहचान। अपराधी की पहचान में सटीकता प्राप्त हुई है, किससे? तो अभी हमने पढ़ा था फॉरेंसिक साइंस के माध्यम से। खाद्य सुरक्षा को बल मिला है। अब गेहूं उत्पादन भारत स्वयं इतना कर पा रहा है जैव टेक्नोलॉजी के माध्यम से कि वह दूसरे देशों को भी निर्यात कर रहा है, तो खाद्य सुरक्षा को बल मिला है। स्वच्छ पर्यावरण जो भी कि अभी हमने देखे थे, जैव संवेदक और बायोरिमेडिएशन तकनीक, ठीक है, और कई सारे जो जैव कीटनाशक हैं उनका प्रयोग, उनका भी निर्माण हुआ है, तो जैव स्वच्छ पर्यावरण निर्मित हुआ है। जनसंख्या नियंत्रण, तो जनसंख्या नियंत्रण हम कई सारी हमने ऐसी तकनीक, ऐसी दवाइयाँ बनाई हैं जो पॉपुलेशन कंट्रोल कर रही हैं, उनका अगर यदि हम उपयोग करते हैं तो। और साथ ही पशुपालन के क्षेत्र में सुधार हुआ है, नस्लों में सुधार हुआ है, जीन स्तर पर सुधार से, अनुवांशिक सुधार से पशुपालन के क्षेत्र में हम वृद्धि देखने को मिलती है। तो ये कुछ विगत वर्षों में पूछे गए क्वेश्चन हैं। क्लोन कंप्लीट हम कर चुके हैं। जैव प्रौद्योगिकी से आप क्या आशा है, इसमें परिभाषा लिखनी है। जैव तकनीक में भी सेम परिभाषा लिखनी है। जेनेटिक इंजीनियरिंग, जीन इंजीनियरिंग की परिभाषा लिखेंगे। जैव प्रौद्योगिकी में सुनहरा रंग क्या प्रदर्शित करता है, पहले ही बता, बता चुका हूँ मैं ऊपर। परजीवी जंतु की परिभाषा भी मैं आपको बता चुका हूँ। बीटी फसल पर टिप्पणी लिखिए। बीटी फसल में आप सीधा लिखेंगे बीटी यानी बेसिलस थुरिंजिएंसिस जेनेटिकल जेनेटिकली मॉडिफाइड फसलें होती हैं, ठीक है, जिनसे क्या हो जाता है, उत्पादन में वृद्धि हो जाती है। थ्री मार्कर में यह पूछा गया था। अगला विधि फाइव मार्कर में भी तो आप चार पाँच पॉइंट इसके बना देंगे कि सबसे पहले तो पूरा नाम बेसिलस थुरिंजिएंसिस बैक्टीरिया का यूज करके यूज होता है, जेनेटिकली मॉडिफाइड फसलें होती हैं, उत्पादन में वृद्धि होती है, ठीक है।
और कीटों का प्रभाव नहीं पड़ता है और पौष्टिक रूप से वृद्धि होती है, पौष्टिक स्तर इसका अच्छा होता है। तो ऐसे आप चार पांच पॉइंट इसमें आसानी से लिख सकते हैं। विधि विज्ञान से क्या तात्पर्य है? विधि विज्ञान में कीटों की भूमिका हम देख चुके हैं। कृषि में जैव प्रौद्योगिकी के अनुप्रयोग पूछा जा चुका है, हम देख भी चुके हैं। और डीएनए फिंगरप्रिंटिंग एलेक्स जेफरी साहब हम पढ़ चुके हैं अभी। और चिकित्सीय जैव प्रौद्योगिकी व जेनेटिक इंजीनियरिंग की उपयोगिताएं, तो चिकित्सा के क्षेत्र में जैव प्रौद्योगिकी का अनुप्रयोग हमने देख लिया है और जेनेटिक, जेनेटिक इंजीनियरिंग की परिभाषा भी हमने देख ली है। तो इससे ये क्वेश्चन आपका बन जाएगा। आज का लेक्चर यही समाप्त होता है। अगले लेक्चर में हम जो थोड़े बहुत टॉपिक और बचे हैं इस यूनिट के वो समाप्त कर देंगे। यह पेपर थ्री की सबसे बड़ी यूनिट है, तो हम इसको अगले एक या दो लेक्चर में कंप्लीट कर देंगे। और आपको अगर वीडियो पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ आप अपने फ्रेंड के साथ इसको शेयर कीजिए और Subscribe कीजिए। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद।